आज के वीडियो में हम यहाँ पर हिक्स कंपनी का Digital thermometer चलाना सीखेंगे और मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से आपको बॉडी का टेम्परेचर नापना होता है, किस तरीके से आप अपना फीवर यहाँ पर मेज़रमेंट कर सकते हैं। मेरा नाम है संजीव, आप देख रहे हैं LEARNING BABA। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज के अपने वीडियो को। वीडियो को। तो दोस्तों यहाँ पर हमारे पास है एक हिक्स कंपनी का Digital thermometer. तो इसके बारे में थोड़ा सा मैं पहले बता देता हूँ आपको कि यहाँ पर जो आपको मेटल के रूप में दिखाई दे रहा है ये है इसका हीट सेंसर। किसी भी फीवर को मापने के लिए आपको इसे बॉडी से टच कराना होता है। उसके अलावा यहाँ पर आपको एक डिस्प्ले दी गई है जिसके ऊपर आपकी रीडिंग यहाँ पर प्रेजेंट होती है। उसके अलावा इस डिस्प्ले के बगल में एक स्विच दिया है जिसके थ्रू आप इसे ऑन या ऑफ करते हैं। किसी भी फीवर को मापने के दो तरीके होते हैं, या तो आप उसे इसका जो हीट सेंसर है इसे आप बगल में दबा के रखें तब भी आप यहाँ पर बॉडी का टेम्परेचर नाप सकते हैं। उसके अलावा अगर आप जीभ के नीचे इसे दबा के रखते हैं इस सेंसर को, तब भी आप अपने बॉडी का टेम्परेचर बहुत ही आसान से नाप सकते हो। अब अगर बात करें कि कौन सा बेस्ट तरीका है, तो यहाँ पर बेस्ट जो तरीका है वो है अगर आप इसे अपने जीभ के नीचे दबा के रखते हैं तो वो सबसे अच्छी रीडिंग यहाँ पर देता है। अब देखिए जो नॉर्मल शरीर की रीडिंग होती है वो 97.6 फ़ारेनहाइट होती है। तो जब आप जीभ के नीचे इसे दबाकर चेक करते होते हैं तो अगर 97.6 फ़ारेनहाइट से ऊपर रीडिंग जाती है तब आपको आपकी बॉडी को यहाँ पर बुखार होता है। उसके अलावा अगर आप इसे बगल में लगाकर चेक कर रहे हैं तो आपकी जो रीडिंग है वो 98.6 फ़ारेनहाइट से ऊपर जानी चाहिए। अगर 98.6 फ़ारेनहाइट से नीचे है तो आपको बुखार नहीं होगा। इसके अलावा दोस्तों अगर आप कोई छोटे बच्चे का, जैसे मान लीजिए दो तीन महीने का बच्चा है या चार महीने का बच्चा है, उसका फीवर अगर आप मेज़रमेंट कर रहे हैं तो जब आप उसकी बॉडी से इसे टच कराएंगे तो लगभग 100 फ़ारेनहाइट से ऊपर रीडिंग आनी चाहिए, तभी बुखार माना जाएगा, वरना उसका जो नॉर्मल टेम्परेचर होता है वो लगभग 100 फ़ारेनहाइट के आसपास ही होता है। तो दोस्तों अब मैं इसको आपको चलाना बता देता हूँ कि किस तरीके से आपको चलाना है। ये जो thermometer है दोस्तों, इसमें बेसिकली मेमोरी भी है, यानी जो आप रीडिंग लेंगे वो सेफ भी हो जाती है और जब आप बाद में इसे खोलेंगे तो पहले रीडिंग रिकॉर्डेड जो होती है वो दिखाता है यहाँ पर। ठीक है दोस्तों, और उसके अलावा दोस्तों यहाँ पर बीप का भी सिस्टम दिया होता है कि जब आप इसे बॉडी से टच कराएंगे तो कुछ टाइम पीरियड के बाद एक बीप की आवाज़ आएगी और आपको समझ में आ जाएगा कि आपकी जो बॉडी का टेम्परेचर है वो माप लिया गया है और आप उसे देख सकते हैं। तो देखिए किस तरीके से इसे चलाना है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे इस बटन को यहाँ पर ऑन करना है। तो जैसे ही आप ऑन करेंगे तो इस तरह का फिगर आपको दिखाई देगा। फिर उसके अलावा दोस्तों यहाँ पर देखिए अपने आप ये सेटिंग लेगा। तो सेटिंग लेने के बाद आपको क्या करना है, अब ये बिल्कुल रेडी टू यूज़ है, आप इसे इस तरीके से बॉडी में या बगल में या जीभ के नीचे लगा सकते हैं। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर टेम्परेचर बढ़ना स्टार्ट हो गया है और एक टाइम ऐसा आएगा कि यहाँ पर बीप की आवाज़ आने लग जाएगी। जब बीप की आवाज़ आने लग जाएगी तब आपको यहाँ से हटा लेना है और उस रीडिंग को नोट कर लेना है, तो वही आपकी करेक्ट रीडिंग मानी जाएगी। तो देखिए यहाँ पर देखिए रीडिंग जो है प्रोग्रेस हो रही है, यानी इंक्रीज होते जा रही है। अब देखें देखते हैं दोस्तों कितनी देर में यहाँ पर बीप की आवाज़ आती है। तो यहाँ पर जो रीडिंग है दोस्तों वो 97.6 फ़ारेनहाइट हो चुकी है और अब वेट है दोस्तों इसमें बीप की आवाज़ आने का। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर बीप की आवाज़ आ चुकी है। आई होप आपको सुनाई दे रही होगी। तो जब बीप की आवाज़ आना स्टार्ट हो जाए तो आप समझ जाइए कि आपकी जो रीडिंग है वो इस thermometer द्वारा ले ली गई है। तो देखिए यहाँ पर जो नॉर्मल रीडिंग आई है वो आई है 97.6 फ़ारेनहाइट, यानी यहाँ पर इस बॉडी, जिस बॉडी का हमने मेजरमेंट किया है उस बॉडी को बुखार नहीं है। तो आई होप बहुत अच्छे तरीके से आपको सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी। और दोस्तों अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना और हो सके तो चैनल को सब्सक्राइब करना। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं किसी नए वीडियो में नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए दोस्तों नमस्कार।